नमस्कार, News18 के खास कार्यक्रम Chunavi Nukkad में हम मौजूद है। Khargone की जो सब्जी मंडी है वहाँ के पार्क में मौजूद है। चुनाव अगर सर पर हो तो नुक्कड़ पर जो चुनाव की चर्चा है वो लाजमी होती है। हमारे साथ हर वर्ग के लोग मौजूद हैं। आज हम उनसे जानेंगे कि ये जो आने वाला आगामी विधानसभा चुनाव, इसमें किस प्रकार के मुद्दे रहेंगे। क्या मानते हैं आप, क्या सोचते हैं, ये महत्वपूर्ण चुनाव माना जा रहा है?
महत्वपूर्ण चुनाव निश्चित ही madhya Pradesh के लिए है और इस महत्वपूर्ण चुनाव के मद्देनज़र जो सरकार इस समय आम नागरिकों को राहत देने का अत्यधिक कार्य कर रही है, उसके प्रति मुझे घोर द्वेष है, निराशा है कि एक आम जन का जो पैसा है सरकार को जो टैक्स के रूप में देते आए हैं, वो गरीब वर्ग को बांटे जा रहे हैं, बांटे जा रहे हैं, बांटे जा रहे हैं। आखिर ये किस और देश को ले जाना चाहते हैं? आज जो सक्षम व्यक्ति है, जो सरकार को अपना टैक्स दे देता है, मेहनत करके मजदूरी करके सब रूप में अदा कर रहा है, आज मध्यम वर्गीय व्यक्ति पूरी तरह पिसा रहा है और देश में इस प्रकार का जो माहौल बनाया जा रहा है, ये चुनाव के दृष्टिकोण से बेहद गलत है। मैं इसकी घोर निंदा करता हूँ। जहाँ तक प्रदेश की बात करें, स्थानीय मुद्दों की बात करें, विकास की बात भाजपा सरकार अब तक करते आई है, लेकिन विकास केवल उनका ही मुझे अब तक नज़र आ रहा है। आज हम हमारे Khargone शहर की बात करें, Khargone शहर की तमाम सड़कें आज भी धूल से पटी पड़ी हुई हैं। आज भी जो है सिस्टम में कोई काम कराना हो तो बड़ा तकलीफ़ों के साथ गुजरना पड़ रहा है।
मतलब आप मानते हैं कि जो चुनाव है इसमें विकास ही मुद्दा रहेगा?
विकास मुद्दा रहेगा, लेकिन ये विकास पब्लिक का हो रहा है या कुछ लोगों का हो रहा है या नेताओं का हो रहा है, ये जनता को समझना होगा।
नहीं, मतलब विकास मुद्दा रहेगा। आप क्या मानते हैं, क्या सोचते हैं, जिस प्रकार से ये महत्वपूर्ण चुनाव है तो किस प्रकार के मुद्दे रहेंगे? विशेष रूप से आप युवा भी हैं तो क्या मानते हैं?
जी बिल्कुल, मैं भैया की बात से सहमत हूँ और मैं ये बिल्कुल देख रहा हूँ कि पिछले पाँच सालों में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि जिससे क्षेत्र का विकास हुआ हो। <clears throat> और निश्चित ही कहीं ना कहीं ये क्षेत्रीय विधायक का भी कहीं ना कहीं इसमें एक बहुत बड़ा रोल रह, रहना चाहिए और वो नहीं रहा। बात जहाँ तक मुझे लगती है कि अगर गरीब गरीब कल्याण की हो तो मुझे लगता है कि सरकार बनी ही इसी बनाई इसीलिए जाती है ताकि गरीबों को उठाकर ऊपर लाया जाए, ना कि अमीरों को और अमीर बनाया जाए। तो कहीं ना कहीं आ, सरकार का एक योगदान ये होता है कि वो गरीबों को इस स्तर पर लेकर आए कि उनकी जीवन जीवन का व्यापन हो पाए। और जहाँ तक बात रही लाडली बहना जैसी योजनाओं की, जहाँ तक बात रही पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर देने की, तो कांग्रेस शासन में आ, जैसे राजस्थान में अभी कांग्रेस का शासन है तो वहाँ पे पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर दिया जा रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई बहुत अंतर है, दोनों ही जगह गरीबों के लिए ही काम करने की कोशिश की जा रही है।
अब बताइए, चुनाव को लेकर मानते हैं कि गरीबों को लेकर बात की जा रही है?
अच्छा, ये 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 जो अंतिम समय में ये जो गैस की राहत देने की बात, लाडली योजनाओं की बात सामने आ रही है, इस साढ़े साल तक, साढ़े चार साल तक कहाँ थी सरकारें? ये क्यों नहीं गैस सब्सिडी दे रही थी? आज पेट्रोल के रेट क्या है? एक आम जनमानस वो गरीब को आगे बढ़ा रहे हैं कि गरीब को धकेल रहे हैं, गरीब को रोजगार से वंचित कर रहे हैं?
कुल मिलाकर जो है कई प्रकार के मुद्दे उठ रहे हैं, लोग अब अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। आप क्या मानते हैं, क्या सोचते हैं, ये जो चुनाव है काफ़ी महत्वपूर्ण है, किस प्रकार के मुद्दे रहेंगे?
मध्य प्रदेश ही नहीं पूरे देश में मुख्य मुद्दा है महंगाई। महंगाई ने आम जन की कमर तोड़ दी है। मध्यम वर्गीय परिवार का जीना मुश्किल हो रहा है। आप पूरे देश में कहीं भी चले जाइए, आय के स्रोत घटे हैं और महंगाई इतनी बढ़ गई है कि व्यक्ति संतुलन ही नहीं बना पा रहा है।
तो महंगाई मुद्दा रहेगा,
जी, महंगाई मुख्य मुद्दा है, बेरोजगारी मुख्य मुद्दा है, जिसको लेकर कई युवा आत्महत्या कर रहे हैं।
मतलब महंगाई मुद्दा रहेगा चुनाव में। महिलाएं भी हमारे बीच में पहुंची हैं, आप क्या मानती हैं, क्या सोचती हैं, महत्वपूर्ण चुनाव में लेकर किस प्रकार के मुद्दे रहेंगे?
हम जहाँ तक हम देख रहे हैं अ, महिला सशक्तिकरण को आगे लाया जा रहा है और हमारे मुख्यमंत्री जी का जैसा कहना है कि वो महिलाओं को आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं। जो उन्होंने लाडली बहना जो योजना शुरू करी थी उसके कई उदाहरण आप देख सकते हैं। अ, किसी बहन ने ठेला लगा लिया है, किसी बहन ने सिलाई मशीन खरीद ली है, कोई बहन अपना स्वरोजगार शुरू कर रही है। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि अगर महिला सशक्तिकरण शुरू हो जाता है हमारे मध्य प्रदेश में तो ऑटोमेटिकली हमारा पूरा जो प्रदेश है वो ऊपर आ जाएगा अगर महिला को आप सशक्त बनाएंगे। ये पैसे बांटने वाली बात नहीं है, ये महिला को सशक्त बनाने वाली बात है।
तो महिला को सशक्त बनाने की बात की जा रही है, आप भी पहुंची हैं, आप क्या मानती हैं महिलाओं को सशक्त बनाने जाने का बात जो सामने आ रही है?
अ, अभी इस चुनाव में तो मतलब जो मेन मुद्दे रहेंगे वो महंगाई, बेरोजगारी और रोजगार के ऊपर रहेंगे, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई है। और रक्षाबंधन के जो रक्षाबंधन जो पवित्र त्यौहार है उन पे बहनों से वादा किया गया, वो भी बोले कि श्रावण मास के दो दिन पूर्व उनसे वादा किया गया कि तुमको गैस टंकी साढ़े चार सौ में देंगे, और जब बहनें गैस एजेंसी पर पहुंची साढ़े चार सौ में टंकी लेने, तो उन्हें बेइज्जत करके वहाँ से भगा दिया गया कि आ, मतलब कि साढ़े चार सौ में कौन टंकी दे रहा है, सबूत लाओ पहले।
तो महंगाई के साथ साढ़े चार सौ की गैस टंकी का जो मुद्दा है वो भी गहरा रहा है। तो कुल मिलाकर कह रहे हैं मुद्दे हर प्रकार के हैं और जो जनता है वो जनता हमारे बीच में मौजूद है। क्या मानते हैं आप ये मुद्दों को लेकर, क्या कहना चाहेंगे?
जैसे हमारी बहन ने बोला अभी कि महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए सरकार बहुत कुछ कर रही है। जब मणिपुर में महिलाओं को नग्न अवस्था में घुमाया जा रहा था तो देश के प्रधानमंत्री जी जो है अमेरिका के दौरे पे थे। उसके बाद वो महंगाई का म बोलने के लिए तैयार नहीं, जो पहले खुद बोलते थे कि महंगाई का म बोलने के लिए तैयार नहीं है। आज गैस की टंकी पे दो सौ रुपये दो सौ रुपये कम करके हो हल्ला कर रहे हैं। दो दो हज़ार चौदह से आज तक जो है साढ़े चार सौ की गैस थी, उसको बारह सौ पे कर दिया, साढ़े ग्यारह सौ पे कर दिया और दो सौ कम करके क्रेडिट ले रहे हैं। तो उसका
तो मतलब क्या मानते हैं कि घरेलू गैस का मुद्दा चुनाव में रहेगा?
बिल्कुल रहेगा और खरगोन में हो रहा है भ्रष्टाचार का भी रहेगा। आप ड्रेनेज आप ड्रेनेज लाइन देख लीजिए, करोड़ों रुपए की ड्रेनेज लाइन पानी मतलब आज तक चालू नहीं हुई है। ठेकेदार भाग गया है। कुंदा नगर में वार्ड तीस में रोड का उद्घाटन करके सांसद महोदय और नगर पालिका अध्यक्ष महोदय आ गए, मगर आज तक वहाँ रोड बनने को तैयार नहीं है। तीसरी बात है, बिस्टान रोड कार्नर से लेके आप सिरवेल महादेव, जहाँ पे ये सिरवेल लोग बना, महादेव लोग बनाना चाहते हैं, शराब अगर आपको दो मिनट या एक मिनट के अंदर नहीं अवेलेबल हो जाए, मतलब शराब बेच के युवाओं का भविष्य खराब करने के अलावा और कुछ नहीं कर रही है सरकार।
मतलब सर कई प्रकार के मुद्दे होते हैं, अलग-अलग मुद्दे आ रहे हैं हमारे बीच में, आम लोग भी मौजूद हैं। क्या मानते हैं आप, क्या सोचते हैं, ये चुनाव काफ़ी महत्वपूर्ण है?
चुनाव बहुत वास्तव में महत्वपूर्ण है। जनता ने जागना चाहिए कि गरीबों के दोनों शोषक है ये। ये कांग्रेस बीजेपी जितनी पार्टी आ रही है सब गरीबों का शोषण कर रही है। आज देखो शिक्षा का स्तर इतना गिरा हुआ है, श्रीवेल महादेव के स्कूलों में आज भी शिक्षक नहीं है, गेस्ट फैकल्टी पढ़ा रहे हैं, गेस्ट फैकल्टी आता है नहीं आता है उसका भी ये है। और कई स्वास्थ्य के देखो हॉस्पिटल में गरीब लोगों का कोई कोई सुनवाई नहीं होती है। गरीब एक सब दूर से मरण है, भाजपा हो कि कांग्रेस हो।
मतलब ये बात भी उठ रही है कि जो गरीब है उसको अपने आप में परेशान होना पड़ रहा है और हर प्रकार के मुद्दे कहे जा रहे हैं। युवा भी पहुंचे हैं, आप क्या मानते हैं, विशेष रूप से बेरोजगारी को लेकर क्या कहना चाहेंगे आप?
बिल्कुल, बेरोज़गारी ने अब तक की सारी चरम सीमाएँ अपनी पार कर दी है। आज का नौजवान शिक्षित है, स्किल डेवलप कर रहा है, लेकिन उसके लिए कोई विकल्प नहीं है कि वो अपना घर कैसे यापन करेगा, उसका भविष्य क्या होगा। बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा श्राप हिंदुस्तान का बन चुका है और हमको बहुत बुरा लगता है कि हमारी सरकारें इसके ओर ध्यान नहीं देती और हिंदू मुसलमान करती है केवल।
मतलब बेरोजगारी भी चुनाव में एक मुद्दा रहेगा। किसान भी पहुंचे हैं, आप क्या मानते हैं, क्या सोचते हैं, क्या चाहेंगे किसानों को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
किसानों को लेके अभी जो क्षेत्र की स्थिति है, एक अवर्षा की वजह से काफ़ी फसलें सूखने की कगार पर है और 50 प्रतिशत फसलें सूख गई है। उसके बावजूद भी प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते हैं कि हमारे पास सरप्लस बिजली है और हम किसानों को पर्याप्त बिजली दे रहे हैं। पर अभी व्यवस्था ये है कि पहले 10 घंटे बिजली मिलती थी, अब तीस सात घंटे बिजली मिलती है, उसमें भी पाँच घंटे चलती है, दो घंटे ट्रिपिंग होती है।
मतलब बिजली बिजली मुद्दा रहेगा।
और रात को बिजली मुद्दा रहेगा और बिजली प्रमुख मुद्दा रहेगा क्षेत्र का, क्योंकि खरगोन जो है वो कपास के लिए और मिर्च के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। और आज स्थिति यह है कि कपास और मिर्च और सोयाबीन की 50 प्रतिशत फसलें खराब हो गई है और सरकार का कोई भी नेता इस बारे में कोई स्टेटमेंट नहीं दे रहा है। इंडस्ट्रियल एरिया की बिजली पर्याप्त दे रहे हैं, शहरों की बिजली पर्याप्त दे रहे हैं, तो किसानों के साथ ऐसा भेदभाव क्यों कर रहे हैं? अभी हमारे हमारे एक।
किसानों के किसानों के साथ भेदभाव के भी आरोप लग रहे हैं, आप क्या मानते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
मैं किसानों पर तो कल ही मैंने ट्वीट देखा था शिवराज जी का, तो वो यही कह रहे हैं कि इनके लिए कुछ मतलब किया जाएगा, उस दे रहे हैं और आगे चुनाव है और हम जो भी योजना लाते हैं वो ज़मीन पर उतारने का काम करते हैं। और ये जो बोल रहे हैं कि बेरोजगारी और ये जो रोजगार की बात कर रहे हैं, तो सीखो कमाओ योजना आई है। मैं क्षेत्र से आता हूँ नदी पार औरंगपुरा, वहाँ पे बहुत से लोग सक्षम नहीं है, तीन से चार व्यक्ति आज उसके कारण उनका जो स्वरोजगार है वो कर रहे हैं। और जो ये बात कर रहे हैं तो हम ज़मीन पे योजनाओं को लाते भी हैं। और कार्य
क्या मुद्दे रहेंगे चुनाव में, क्या मुद्दे रहेंगे?
चुनाव में ये पाँच साल में खरगोन में कोई विकास का कार्य हुआ नहीं है।
हाँ हाँ।
पंद्रह साल में हुआ है, मैं आपको गिना दूंगा।
अच्छा।
लिंक रोड हो गया है, शहर का सुंदरीकरण हो गया है, ये इसका भी जो सुंदरीकरण ये भाजपा शासन में ही हुआ है।
हाँ हाँ। अच्छा।
हाँ।
हाँ, तो वो ना विकास का मुद्दा चुनाव में महत्वपूर्ण रहेगा। हर प्रकार के मुद्दे उठ रहे हैं, आप क्या मानते हैं किस प्रकार का ये जो चुनाव है इसमें किस प्रकार के मुद्दे रहेंगे?
देखो, मुद्दे यदि गिनाए जाए तो इतने सारे मुद्दे हैं कि अलग अलग तरीके की बेरोजगारी है, भ्रष्टाचारी है, महंगाई है। महंगाई की बात करें, टमाटर को कम करने जाते हैं तो अदरक के भाव बढ़ा देते हैं, इधर तेल का भाव कम करते हैं तो जीरे का भाव बढ़ा देते हैं, और दो गैस सिलेंडर की बात कर रहे हैं दो सौ रुपये कम करने की, पूरे देश में वाहवाही लूट ली, जबकि ग्यारह सौ से बारह सौ मतलब नो, बिल्कुल।
मतलब महंगाई चुनाव का मुद्दा रहेगा।
दूसरी बात में महंगाई भी है, बेरोजगारी भी है। भाई बेरोजगारी में जाइए, रोजगार के लिए जो अवसर बता रहे हैं कि सीखो कमाओ, उसमें भी सरकार ने किस चुनिंदे लोगों को भाजपा के से जो जुड़े हैं उनको दे रहे हैं, उसमें भी कमीशन खा रहे, पाँच पाँच हज़ार दस दस हज़ार रुपये ले ले उसमें भेजने के लिए।
तो मतलब कई प्रकार के आरोप लग रहे हैं, हर प्रकार की मिली जुली राय राय लोगों की आ रही है। क्या मुद्दे रहेंगे, क्या मानते हैं आप, क्या सोचते हैं?
चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा बेरोजगारी, क्योंकि अगर युवाओं को रोजगार नहीं मिल पाएगा, ना वो शिक्षा ढंग से ले पाएगा। अगर जब तक बेरोजगारी खत्म नहीं होगी देश का विकास नहीं हो सकता।
मतलब बेरोजगारी मुद्दा रहेगा। हाँ, क्या मानते हैं आप किसके प्रकार मतलब महत्वपूर्ण चुनाव है, किस प्रकार का मुद्दा रहेगा?
देखिए, वर्तमान में मैं जिस क्षेत्र से आता हूँ, मैं आदिवासी अंचल से बिलोंग करता हूँ और उस क्षेत्र में यदि इनकी विकास की जो ये बोल रहे हैं ना, विकास की नदियाँ बह रहे हैं, तो मैं बोलना चाहता हूँ कि उस क्षेत्र में कीचड़ बह रहे हैं रोड पे। आदिवासी क्षेत्र में जो स्कूलों की हालत है, मैं आपको थोड़ा सा वीडियो दिखा देता हूँ। ये सामने देखो, ये दुनिया चांद पे पहुँच गई है, ये स्कूलों के छतों में चांद नजर आ रहा है। देखो
स्कूल तो मतलब विकास मुद्दा रहेगा, मूलभूत समस्या।
आज वि, विकास मुद्दा है, लेकिन ये विकास कहाँ कर रहे हैं ये भी तो सोचने वाली बात है। शहरों में विकास की बात कर रहे हैं तो शहरों में ही विकास हो रहा है, ग्रामीण क्षेत्र में आज भी सड़कें नहीं है, ग्रामीण क्षेत्र में आज भी स्कूलों में शिक्षक नहीं है, ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी ये इस तरह मैंने जो बताया आपको फोटो, इस तरह चांद नजर आ रहे हैं स्कूलों के छतों में।
ये मतलब विकास का मुद्दा रहेगा, आप क्या मानते हैं? कैसे?
मेन मुद्दा बेरोजगारी रहेगा। देखो, मैं खुद के साथ, मेरे साथ फर्जीवाड़ा हुआ है। वर्ग तीन में 78 नंबर आए थे, रिजल्ट आया तो 67 हो गए, वो नॉर्मलाइजेशन सत्तर दशमलव छः छः हो गए, तो फर्जीवाड़ा सीधा वो दिख रहा है। हम बेरोजगार मरने को तरस रहे, हम मरने को मतलब कितने मर रहे हैं देख रहे, रोज की न्यूज़ मिलती है। और शिक्षा विभाग में भी देखो, ट्राइबल क्षेत्र देखो, खरगोन जिला है ना कितना पिछड़ा हुआ है।
मतलब एक शिक्षा का मुद्दा भी रहेगा।
हाँ, शिक्षा का मुद्दा भी रहेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ स्कूल ही नहीं खुल रही है।
युवा क्या चाहते हैं इस चुनाव में?
देखो, ये जो चुनाव है सबसे महत्वपूर्ण चुनाव है मध्य प्रदेश का, क्योंकि जो 18 साल से सोई हुई सरकार है और मैं भी छात्र हूँ, हमारे छात्र भाई जितने भी पटवारी घोटाला हो गया है, शिक्षक भर्ती घोटाला हो गया है, जो 12 घंटे जाग कर पढ़ाई करता है उसे पटवारी परीक्षा में फेल कर दिया जाता है।
और लगातार लगातार जो है ये चर्चा का दौर चल रहा है, आप क्या कहते हैं, क्या मानते हैं आप? ये जो चुनाव है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि चुनाव में किस प्रकार के मुद्दे रहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जनता का किसानों को लेकर जो काम कर रही है सरकार, अगर हमारे यहाँ मोदी जी ने छः हज़ार दिए तो छः हज़ार हमारे यहाँ के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री जी ने दिए।
व्यापारियों को लेकर, हमारे धार्मिक तीर्थ स्थलों को देख लीजिए, सारा सब कुछ भारतीय जनता पार्टी डेवलपमेंट और विकास करती है और कर रही है।
अच्छा, मतलब विकास के मुद्दे रहेंगे, डेवलपमेंट की बात हो रही है, आप भी पहुंची, क्या मानती हैं आप?
जी सर, वो देखो कांग्रेस तो आएगी बिल्कुल, कांग्रेस तो आना है, क्योंकि गरीब बेचारे बेरोजगार है, गरीब मारे मारे भटक रहे और ये तो भ्रष्टाचार इन्होंने लगाए लगाए चल।